तुम्हारी जिंदगी की जिम्मेदारी किसकी है? तुम्हे लाइफ में सफल बनाने की जिम्मेदारी किसकी है? आखिर सुबह जल्दी उठना क्यों होता है? आखिर क्या कारण है कि एपल के CEO टिम कुक सुबह चार बजे उठ जाते हैं? हॉलिवुड के हाइस पेड एक्टर ड्वेन दरॉक जॉंसन सुबह साड़े तीन बजे उड़ जाते हैं बॉलिवुड के खिलाडी अक्षे कुमार सुबह चार बजे उड़ जाते हैं पूरी दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के प्रधान मंत्री हमारे भारत देश के प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी सुबह चार बजे उड़ जाते हैं ऐसा क्या है सुबह जल्दी उठने में जो बड़े बड़े I.S.I.P.S. ऑफिसर जल्दी उठ जाते हैं दुनिया के लगभग सबी करोर पती अरब पती सबसे जादा हाइली सक्सेस्फुल लोग सुबह जल्दी उठ जाते हैं दोस्त आज एक बात को ध्यान रखना है ये वीडियो आकरी तक सिर्फ वही देखेगा जो सच में जिन्दगी में सीरियस है और सच में सुबह जल्दी उठना चाता है और अपने सपने को हकीकत में बड़ना चाता है वीडियो शुरू करने से पहले याद रखो दोस्त अब तक जो करते आये थे अगर वही करोगे तो वही मिलेगा जो अब तक मिलता आया था तो आज मैं कुछ ऐसी चीजे बदलने को कहूंगा आज कुछ ऐसी चीजे जोडने को कहूंगा अगर तुमने ये कर लिया तो मैं गैरंटी देता हूँ कि अब से तुम सुबह जल्दी उठोगे दोस्त अगर आप नॉर्मली सुबह साथ बजे उठते हैं लेकिन अगर सिर्फ तीन गंटा पहले उठना शुरू कर दिया तो पूरे साल में तुम एक हजार पिच्चानवे घंटे बचा लोगे और आगे आने वाले दस सालों में पूरा एक साल दो महीने और पच्चिस दिन यानि की 10,950 गंटे और अगर ये तीन गंटे आगे आने वाले दस साल में तुमने उस स्किल में लगा दिये जिसमें तुमें एक्सपर्ट होना है तो तुमें उस स्किल में हराने वाला इस कुछ भी अचीव नहीं कर सकता जरूरी नहीं है कि आपको हर दिन 8 गंटे ही सोना है अगर आप 6 गंटे भी सोते हैं तो वो भी आपके लिए बैस्ट है आपको जादा प्रोडक्टिव होना है जादा कारेशमता को बढ़ाना है तो 6 गंटे बहुत है और ये बात कभी मत भूल कि अगर जिन्दगी में तुमने हमेशा आसन काम किया तो जिंदगी तुमकरी कटिन हो जाएगी और अगर जिंदगी को बनाने क्लिए तुमने क्तिन काम आज ही किये तो तुम्हारी जिन्दगी बहुत आसन हो जाएगी दोस्तो आप मैं hazards कि बताता हूँ कि तुम नहीं सु अपने मम्मी पापा से पहले ही उठ जाते हैं तो सबसे पहले एक ऐसा कारण ढूलो कि तुम्हें सुबह जल्दी उठना क्यों है और ये कारण सिर्फ आपका होना चाहिए आपको जिंदगी में इन तीन घंटों का इस्तमाल किस चीज में करना है स्टूडेंट हो तो अपनी पढ़ाई में कर सकते हो बिजनसमेन हो तो अपने बिजनस को बढ़ाने के लिए कर सकते हो आप जिसमी फील्ड में है उस फील्ड में बहतर बनने के लिए कर सकते हो दोस्तो नॉर्मली ऐसा होता है रात को मोवाईल हाथ से छूटता नहीं तो सुबह तक ही हम से छूटता नहीं हमको एक बात का खास ख्याल रखना है कि सोने से लगभग 30 मिनट पहले हमको मोवाईल या टीवी बिल्कुल भी नहीं देखना 39 मिनट में हमें बिना मोवाईल या टीवी के रहना है 39 मिनट में कुछ मिनटों में आप अपने अगले दिन की प्लानिंग बना सकते हो और सोने से महस पांच मिनट पहले आपको सिर्फ सबसे पॉजिटिव चीजे सोचनी है जो जिन्दगी में अच्छा अच्छा हुआ है सिर्फ वही सोचना है नमबर थ्री सोने से पहले एक ये दो गलास आपको पानी पीना है दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हम अलान तो भर देते हैं लेकिन हमको सुनाई ही नहीं देता लेकिन अगर आप पानी पीकर सोते हैं तो आपका दिमाग हमेशा अलर्ट पोजीशन पे रहता है और साथ ही एक पटिकुलर टाइम के बाद हमें अपने शरीर से पानी को यूरिनेट करना होता है तो इसके कारण अगर आप पानी पीकर सोएंगे तो आपको सुबह जल्दी उटने में हेल्प होगी और सबसे जरूरी है नमबर चार सिर्फ एक अलर्म सेट करो और उसको अपने बैड से दूर रखो सबसे गंदी यादत यह है कि हमको अगर सुबह चार वजे उटना है तो हम तीन वजे का साधी तीन वजे का पौने चार वजे का अलर्म सेट करते हैं इतने सारे अलर्म भरने के बाद अकसर ऐसा होता है कि हम पहले अलर्म पे कभी नहीं उटते और कहते हैं पांच मिनट और सो लेता हूं पांच मिनट और आराम कर लेता हूं पांच मिनट बाद उट जाऊंगा और चार बजे का जो तुम्हारा टार्गेट होता है जिन्दगी में कभी पूरा नहीं होता तो दोस्त सिर्फ एक ही अलार्म भरना है और उस अलार्म क्लॉक को अपने बैड से काफी दूर रखना है ताकि जब भी वो अलार्म भजे तो आपको उठकर उसको बंद करना पड़े तो जैसे ही अगर आप उठ जाते हैं तो वहीं पर हलकी सी एकसरसाइस करनी है और साथ ही मूद होकर दस मिनट खुली हवा में घूमना है दोस्तो अगर ये चार काम आप मात्र 21 दिन कर लेते हैं तो आपके लिए सुबह उठना बच्चों का खेल हो जाएगा पहले दिन दिक्कत होगी मैं मानता हूँ लेकिन 21 दिन अगर आपने कर लिया तो आप इस खेल के मास्टर बन जाओगे ये भी मैं जानता हूँ आखरी में मेरी एक बात याद रखना सोते रहने वाले सिर्फ सपने देखते हैं और जागने वाले उन सपनों को जिद में बदल कर हकीकत में पूरा करते हैं अब तुम कौन हो वो मुझे कमेंट में लिख कर बताना